स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में तो दोस्तों आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी सैमसंग डिवाइस पे जो है सैमसंग गलेक्सी स्टेन का जो एज स्क्रीन पैनल है उसको सेट करेंगे दोस्तों इसके उपर मैंने पहले एक वीडियो बनाया था लेकिन वो इतना बड़िया वर्क नहीं करता था लेकिन जो ये वाला है ये बिल्कुल ही अल्टिमेट वर्क करता है बिल्कुल बड़िया वर्क करता है और कैसे आपने इसको अपने फोन में सैट करना है उसके लिए आपको मेरा पूरा वीडियो हाँ पर देखना होगा तो वीडियो को skip मत करना वरना आपको समझ में नहीं आएगा फिर आप बाद में बोलेंगे कि यार भाई समझ में नहीं आए इसके उपर दुबारा बताईए तो उसके लिए आपको क्या करना होगा आप मेरा वीडियो पर देखते रहे हैं तो अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियो जो है तो उसका नाम है एपलिकेशन का नाम है और सिर स्क्रीन ranisid सिर दोल्षव एपलिकेशन है इसको अपने करना है पर अपन तो आपने इन प्रूमिशन को कर देना है ठीक है उसके वाद आपने assice savas को यहां से ओनर कर देना है फिर उसके बाद आपने background में जाना है setting देखनी है आपने कैसे करनी है background में जाना का blur background जो 43% रखना है background capacity आपने 201 तक रखनी है और default wallpaper यहाँ पर आप अपना wallpaper भी लगा सकते हैं तो मैंने यहाँ पर नहीं लगाया है बाकि आप make the background darker और इसको भी आप उसको कम ज़दा डार किया कम ज़दा कर सकते हैं इसको करने के बाद आपने क्या करना है आपने बैक आजाना है बैक आने के बाद आपको इस तरह यहां से option मिलेगा जिसे तो यहां पे यहां पे आप जो है अपने पसंद की application यहां पर add कर सकते हैं यहां पर तो यहां पर आपको और भी बहुत सारे option मिलते हैं इस edge panel में आपको मिलते हैं contact के भी मिलते हैं people मतलब contact add कर सकते हैं tool वगएर add कर सकते हैं soft key edges यहां पर back power यहां पर तू आप देख सकते हैं और यह option आपको यहां पर जादा मिलते हैं और पिछली बार जो मैंने वीडियो में था उसके उपर यह बड़िया वर्क नहीं करता है लेकिन यह बहुत ही अच्छा वर्क करता है और आप इसे किसी भी Samsung device में जो है enable कर सकते हैं तो मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद रहा है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट करें तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुली करें तो बाई बाई टेकर जैहिंद जैभारत